हेलो स्टूडेंट्स, आज जो है वो एक नया वीडियो जो है वो मैं लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए। ये है parenteral medications के ऊपर। तो ऐसे सभी आपका स्टूडेंट्स जो nursing फील्ड के अंदर आपका हैं, ठीक है, nursing के अंदर, या फिर जो आपका पैरामेडिकल्स हैं, पैरामेडिकल्स, या फिर जो नर्सेज आपका प्रैक्टिस के अंदर हैं, या फिर ऐसे आपका nursing students जो आप गवर्नमेंट एग्जाम्स या फिर आपका हॉस्पिटल्स के अंदर अपनी जो प्राइवेट आपका जो हॉस्पिटल्स हैं उनके अंदर जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इंटरव्यू की आपका प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए ये मेरा वीडियो जो है वो बहुत ही आपका इम्पोर्टेंट है। इस वीडियो के अंदर हम एक आपका parenteral medications के एक मेथड के बारे में बात करेंगे और साथ में ये भी देखेंगे कि जो आपका थ्योरी एग्जाम्स होते हैं उनके अंदर किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और जो आपका स्किल सेट होता है या फिर nursing आपका इंटरव्यू होते हैं, वो इंटरव्यू में parenteral medications की ये जो मेथड है इससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस आपका पूछे जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये मेरा जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ये इस वीडियो को अंत तक देखना चाहिए। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने और जो फ्रेंड्स हैं उनको आप रिकमेंड करें। बहुत ही आपका इम्पोर्टेंट आपका ये वीडियो होने जा रहा है, लास्ट तक आप देखें, प्रत्येक आपका जो पॉइंट है उसको आपका समझने की कोशिश करें स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो मैं इसी की बात कर लेता हूँ कि parenteral medications होता क्या है आपके, यानी कि पहले तो सबसे पहले हमें parenteral medications जो हैं उन्हीं के बारे में बात करते हैं कि parenteral medications जो हैं वो क्या हैं। तो देखो यहाँ पे parenteral medications का मीनिंग है कि आपका मेडिकेशंस, मेडिकेशंस जिनको हम इंजेक्शंस के द्वारा, इंजेक्शंस के द्वारा बॉडी टिश्यूज, बॉडी टिश्यूज या फिर सर्कुलेटरी सिस्टम, बॉडी का जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम उसमें इंजेक्ट करते हैं। यानी कि मेडिकेशंस को इंजेक्शंस के द्वारा जब आप बॉडी टिश्यूज में इंजेक्ट करते हैं और डायरेक्टली आप सर्कुलेटरी सिस्टम में इंजेक्ट करते हैं तो मेडिकेशंस की इस मेथड को parenteral medications बोल देते हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे बॉडी टिश्यूज की बात की गई है, तो बॉडी के कौन-कौन से टिश्यूज के अंदर मेडिकेशंस को एडमिनिस्टर किया जा सकता है स्टूडेंट्स, यदि हम इस बात को आपका समझें तो यहाँ पे आपका सबक्यूटेनियस टिश्यूज जो है उनके अंदर आपका मेडिकेशंस को इंजेक्ट किया जा सकता है इंजेक्शंस के द्वारा। सबक्यूटेनियस जो आपका टिश्यूज होते हैं उनके अंदर लूज कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं, जो हमारी डर्मिस जो है स्किन की लेयर, इसके बिलो आपका प्रेजेंट है। तो डर्मिस के बिलो जो सबक्यूटेनियस टिश्यूज हैं उनके अंदर यदि मेडिकेशंस को इंजेक्ट किया जाता है तो उसको हम सबक्यूटेनियस आपका क्या कहेंगे, मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन या injection administration कह देंगे स्टूडेंट्स। तो parenteral medications का एक जो आपका रूट है वो आपका सबक्यूटेनियस है। यदि हम दूसरे की बात करें तो हमारे पास में इंट्राडर्मल इंजेक्शन्स आपका होते हैं या फिर आपका इंट्राडर्मल जो रूट होता है, इसके अंदर जो डर्मिस लेयर है स्किन की, उस डर्मिस के अंदर, डर्मिस लेयर के अंदर मेडिकेशन जो है वो आपका इंजेक्शन की मदद से इंजेक्ट की जाती है। यदि हम तीसरे रूट की बात करें तो हमारे पास में intramuscular रूट होता है। intramuscular रूट में जो मसल की बॉडी होती है या जो मसल टिश्यू है बॉडी के, ठीक है, मसल टिश्यू, तो जो मसल टिश्यू है उसमें डायरेक्टली मेडिकेशन को आपका एडमिनिस्टर करते हैं, तब उसको आपका intramuscular बोल देते हैं। और नेक्स्ट हमारे पास में जो है वो आपका आईवी आपका मेडिकेशंस या आईवी इंजेक्शंस होते हैं, जिनके अंदर हम डायरेक्टली आपका जो मेडिकेशन है उसको आपका जो वेन है उनके अंदर आपका क्या करते हैं, इंजेक्ट करते हैं बाय यूजिंग आईवी लाइन, यानी कि या तो हमारे पास में आईवी लाइन होती है और या फिर आपका वेनस एक्सेस डिवाइस होती हैं। तो वो जो वेनस एक्सेस डिवाइस हैं उनका यूज़ करके मेडिकेशंस को हम किस में आपका डाल देंगे, यानी कि वेन के अंदर इंजेक्ट कर देंगे। तो ये जो आपका रूट होगा उसको आपका क्या कर देंगे, आईवी कहेंगे। तो parenteral medications जो हैं उनको आपका एडमिनिस्टर करने के हमारे पास में चार रूट्स हैं, या तो सबक्यूटेनियस रूट से आप इंजेक्ट करते हैं या इंट्राडर्मल से, या फिर हम आपका intramuscular और या फिर आपका जो आईवी आपका है रूट उसके द्वारा मेडिकेशंस को बॉडी टिश्यूज या सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर डायरेक्टली आपका इंजेक्ट करते हैं। तो एस ये जो आप तरीका है आपका मेडिकेशन administration का, उसको हम parenteral medications कह देते हैं। स्टूडेंट्स, आपको थ्योरी एग्जाम के लिए ये पॉइंट आपको याद रखना चाहिए कि आपका जो मेडिकेशंस जो आपका डायरेक्टली बॉडी टिश्यूज या सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर इंजेक्ट की जाती हैं वो बेसिकली आपका parenteral medication administration होता है। स्टूडेंट्स, चार आपको parenteral medications के आपका रूट पता होना चाहिए जो आपका बहुत ही कॉमन है, सबक्यूटेनियस, इंट्राडर्मल, intramuscular और आईवी। यहाँ पे nursing इंटरव्यू के अंदर या फिर आपका जो स्किल सेट आपका जो एग्जाम होती है क्लिनिकल स्किल्स की, तो उसके अंदर आपका ये पूछा जा सकता है कि parenteral medications के administration के रूट क्या होते हैं। तो ये चार रूट के बारे में स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। स्टूडेंट्स, यदि हम इसकी बात करें कि आपका एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ injections क्या है आपका, कई बार आपका ये भी आपका प्रश्न पूछा जा सकता है कि आपका injection administration किसे कहते हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए, बहुत ही सिंपल है, आसान है। ए नीडल एंड सीरिंज, यानी कि यहाँ पे नीडल एंड सीरिंज की बात की गई है, are used to introduce a suitable liquid preparation of a drug और medication directly into the body tissues और इन the when. यानी injection administration किसको कहेंगे कि आपका जो मेडिकेशन है वो आपका कौन सी फॉर्म में स्टूडेंट होना चाहिए, लिक्विड आपका फॉर्म में होना चाहिए, ड्रग जो है वो आपका लिक्विड फॉर्म में होनी चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि जो इंजेक्शंस हैं उनके द्वारा जो मेडिकेशन आपका एडमिनिस्टर करते हैं वो कौन सी फॉर्म में होनी चाहिए स्टूडेंट्स, ये यदि प्रश्न पूछा जाता है तो वो हमेशा आपका कौन सी फॉर्म में होनी चाहिए, लिक्विड फॉर्म के अंदर होनी चाहिए। यानी कि यदि मेडिकेशन की फॉर्म सेमी सॉलिड है, यानी कि आपका सेमी सॉलिड मेडिकेशन है, यानी कि अर्ध ठोस या फिर आपका सॉलिड आपका यानी कि फॉर्म के अंदर है, टैबलेट फॉर्म के अंदर जैसे, तो वो इंजेक्शंस के द्वारा आपका इंजेक्ट नहीं की जा सकती। और आपका जो लिक्विड प्रिपरेशन है जो ड्रग की या मेडिकेशन की, उसको एडमिनिस्टर करने के लिए बॉडी टिश्यूज़ में हम नीडल का यूज़ करते हैं और सिरिंज का यूज़ करते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो आपका पार्ट है इसको हम नीडल बोल देते हैं और ये जो पार्ट है इसको बेसिकली हम क्या बोल देते हैं, आपका सिरिंज बोल देते हैं, ठीक है। तो ये तो आपका सिरिंज है और ये नीडल है आपका। तो सिरिंज एंड नीडल या फिर नीडल एंड सिरिंज का यूज करके यदि लिक्विड आपका फॉर्म के अंदर मेडिकेशन को डायरेक्टली बॉडी टिश्यूज या वेन में एडमिनिस्टर करते हैं तो उसको आपका वो क्या कहेंगे स्टूडेंट्स, injection administration कहेंगे आपका। यहाँ पे आप देखिए कि आपका सबक्यूटेनियस इंजेक्शन का आपका साइट दिखाया गया है कि आपका जो सबक्यूटेनियस टिश्यूज हैं यानी सबक्यूटेनियस इंजेक्शंस, तो आपका ये बेसिकली यहाँ पे लूज कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं, उन लूज कनेक्टिव टिश्यूज़ के अंदर मेडिकेशन को इंजेक्ट किया जा रहा है नीडल और सिरिंज की हेल्प से। यहाँ पे स्टूडेंट्स आपका देखिएगा, यानी कि डायरेक्टली जो नीडल है उसको बेसिकली किस में आपका मेडिकेशन administration करने के लिए मसल्स के अंदर, तो आपका मसल्स के अंदर इंजेक्शन एंड नीडल की आपका नीडल एंड सिरिंज की हेल्प से आपका मेडिकेशन को एडमिनिस्टर किया जा रहा है। तो बेसिकली यदि आपका ये पूछा जाता है कि injection administration क्या है, तो आप उसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि needle and syringe are used to introduce a liquid preparation of the drug directly into the body tissues और वेंस, तो आपका उसको क्या कहेंगे, injection administration कहेंगे स्टूडेंट्स। तो इंजेक्शंस के द्वारा मेडिकेशंस क्यों देते हैं ये भी आपका थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं स्टूडेंट्स, जो आपका महत्वपूर्ण है। और parenteral जो मेडिकेशन आपका administration है वो क्यों किया जाता है, यानी कि या तो आप ये कह दीजिए कि parenteral आपका मेडिकेशन administration क्यों किया जाता है, और या फिर आपका जो इंजेक्शंस हैं उनकी आपका मदद लेकर के मेडिकेशंस क्यों आपका एडमिनिस्टर की जाती है या कब एडमिनिस्टर की जाती है, यदि ऐसा प्रश्न पूछते हैं तो इसका आंसर आपका स्टूडेंट्स ये होगा कि rapid action of the drug is desired. यदि हमें मेडिकेशन का बॉडी के ऊपर रैपिड आपका क्या चाहिए, इफेक्ट चाहिए, इमीडिएट आपका इफेक्ट चाहिए, यानी कि कोई इमरजेंसी कंडीशन है पेशेंट की और पेशेंट को उस इमरजेंसी कंडीशन के अंदर मेडिकेशन administration करने की रिक्वायरमेंट है, तो उस केस के अंदर आपका इंजेक्शंस के द्वारा आपका क्या करेंगे, मेडिकेशन आपका एडमिनिस्टर करेंगे स्टूडेंट्स। जैसे कि फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल आपके पास में एक जो पेशेंट है वो बेसिकली आपका क्या है, अनकॉन्शियस है आपका, ठीक है, तो अनकॉन्शियस पेशेंट का आपका केस है। एक आपका सीवियर एलर्जी का आपका जो पेशेंट है, ठीक है, तो सीवियर एलर्जिक कंडीशन का पेशेंट है। एक आपका इंजरी का पेशेंट है, ट्रॉमा का पेशेंट है, जिसको सीवियर क्या है, पेन है आपका, तो पेन को रिड्यूस करने की आपका रिक्वायरमेंट है।
एलर्जी के अंदर आपका रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम से आपका उसको बचाने के लिए आपको मेडिकेशन का इफेक्ट चाहिए। अनकॉन्शियस पेशेंट जो है उसके लिए आपको मेडिकेशन administration करना है, तो वहाँ पे हमें रैपिड एक्शन चाहिए ड्रग का, तो उस उस समय आपका मेडिकेशन को इंजेक्शन के द्वारा एडमिनिस्टर करेंगे। यदि हम ओरल रूट, यदि आपका मेडिकेशन administration का ओरल रूट आपका क्या है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड, it means आपका ओरल रूट से मेडिकेशन को आपका नहीं दिया जा सकता, वो आपका कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है किसी कारण से। जैसे कि आपका फॉर एग्जांपल यानी कि जो आपका ओरल कैविटी है उस ओरल कैविटी की कोई आपका इंजरी है, माउथ से रिलेटेड आपका कोई इंजरी है सपोज that, तो आपका मेडिकेशन वो आपका स्वालो नहीं कर सकता। या फिर आपका कोई सर्जरी वगैरह हुई है आपका, तो उस केस के अंदर भी वो स्वालो नहीं कर सकता आपका मेडिकेशन को। अनकॉन्शियस पेशेंट है तो वो आपका स्वालो नहीं कर पाएगा आपका, ठीक है। या फिर आपका स्वालोइंग की डिफ़िकल्टी है, या फिर कोई पेशेंट जो है वो मेंटल इलनेस का आपका पेशेंट है, या फिर जैसे कि केस आपका जो चिल्ड्रेन है, ठीक है, या ओल्ड एज के आपका पेशेंट्स, तो ऐसे जो पेशेंट्स जो आपका ओरली मेडिकेशंस नहीं ले सकते उनको आपका मेडिकेशंस आपका किसके द्वारा आपका इंजेक्ट करते हैं स्टूडेंट्स, इंजेक्शंस के द्वारा। उसके बाद में large amount of liquids required to be administered. Sometimes students patient की क्लिनिकल कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें लार्ज अमाउंट के अंदर लिक्विड जो हैं या फिर आपका मोर अमाउंट ऑफ मेडिकेशंस जो हैं वो एडमिनिस्टर करने की रिक्वायरमेंट होती है, तो वहाँ पे भी आपका किसकी हेल्प लेते हैं आपका इंजेक्शंस की। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल स्टूडेंट्स आप जानते ही हैं आईवी जो आपका लाइन है, तो आईवी लाइन के द्वारा पेशेंट को लार्ज अमाउंट के अंदर आपका जो लिक्विड है वो आपका एडमिनिस्टर किया जा सकता है। तो ये तीन बहुत ही आपका महत्वपूर्ण कॉमन आपका कारण है जिनके द्वारा, जिनके कारण हम जो पेशेंट है उसको आपका मेडिकेशंस जो हैं वो आपका इंजेक्शंस के द्वारा आपका एडमिनिस्टर करते हैं। या तो आपको मेडिकेशन का रैपिड एक्शन चाहिए, इमीडिएट इफेक्ट चाहिए, या फिर ओरल रूट के द्वारा उसको मेडिकेशन देना आपका पॉसिबल नहीं है, वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है पेशेंट की आपका कंडीशन असेस करने पे, और या फिर पेशेंट को आपका लार्ज अमाउंट के अंदर आपका लिक्विड्स या मेडिकेशन एडमिनिस्टर करना है, तब भी स्टूडेंट्स आपका पेरेंटल जो आपका मेडिकेशंस हैं, रूट हैं या इंजेक्शंस हैं वो आपका यूज किए जाएंगे आपका, ठीक है। ये बेसिकली इसका यानी कि पर्पज है, ये इसका गोल है, यानी कि parenteral route का आपका यूज करने का। ये तीन बहुत ही कॉमन आपका क्या है कंडीशंस हैं जिनके अंदर आप इंजेक्शंस के द्वारा पेशेंट को मेडिकेशन एडमिनिस्टर करेंगे। या तो रैपिड एक्शन चाहिए आपको, या फिर ओरल रूट कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है पेशेंट की कंडीशन असेस करने पर, और या, या फिर आपका लार्ज अमाउंट के अंदर उसको मेडिकेशन देना है, तब आप किसका यूज करेंगे, इंजेक्शंस का यूज करेंगे स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स बात आती है कि आप procedure करने जा रहे हैं, ठीक है। यदि आप क्या करने जा रहे हैं procedure, यानी कि पेशेंट को मेडिकेशन आप एडमिनिस्टर करने का कंडीशन असेस कर ले कि उसको इंजेक्शंस के द्वारा ही मेडिकेशन आपका देना है तो आपको injection administration करने से पहले क्या क्या इक्विपमेंट्स अरेंज करने की रिक्वायरमेंट होती है, ये भी आपका प्रश्न जो है वो आपका क्लिनिकल स्किल सेट या nursing इंटरव्यू के अंदर आपका पूछा जा सकता है कि आप एक पेशेंट को इंजेक्शन से एडमिनिस्टर करने जा रहे हैं तो आप क्या क्या इक्विपमेंट्स जो हैं वो आप अरेंज करेंगे आपका। तो इक्विपमेंट्स की यदि हम बात करें तो कॉमनली ये इक्विपमेंट्स हमें कोई भी injection एडमिनिस्टर करने की रिक्वायरमेंट होती है। हमें स्टेराइल सिरिंजेस चाहिए आपका, ठीक है, तो जो भी आपका मेडिकेशन हम एडमिनिस्टर करेंगे वो हमेशा स्टेराइल सिरिंज जो है उसी का आपका यूज करके आपका एडमिनिस्टर करेंगे, क्योंकि यदि आपका अनस्टेराइल सिरिंज होंगी या फिर आपका कॉन्टामिनेटेड सिरिंज होंगी या फिर यूज सिरिंज होंगी तो जो आपका इन्फेक्शंस हैं आपका parenteral route के द्वारा उन इन्फेक्शंस के होने के आपका चांस क्या हो जाएंगे, आपका बढ़ जाएंगे आपका। आपको पता ही है जैसे कि आपका एचआईवी है आपका या फिर हेपेटाइटिस बी है, तो इनके आपका होने की जो आपका रिस्क होती है वो आपका बढ़ जाती है। इसलिए हमेशा स्टेराइल सिरिंज आपका यूज करना चाहिए कोई भी मेडिकेशन के लिए स्टूडेंट्स, इन्फेक्शन से प्रिवेंट करने के लिए। अल्कोहल स्वैब्स की आपका रिक्वायरमेंट होती है, जो स्किन है या जो साइट है उसको आपका क्लीन करने के लिए, स्टेराइल करने के लिए आपको किसकी रिक्वायरमेंट है, अल्कोहल स्वैब की। एडहेसिव टैप की, यदि आपका आईवी कैनुला वगैरह यदि हम आपका पेशेंट को लाइन में लगाते हैं तो आपका एडहेसिव टेप जो होती है उसकी रिक्वायरमेंट पड़ेगी। उसके बाद में ग्लव्स, तो आपका जो यानी कि आईवी लाइन आपका एक्सेस नहीं कर रहे हैं, यदि आप डायरेक्टली इंट्रावेनस आपका नहीं दे रहे हैं तो आपका जो सिंपल क्लीन ग्लव्स हैं उनका आप यूज़ कर सकते हैं। तो ग्लव्स जो हैं उनको आपका आ, उनकी ज़रूरत पड़ेगी, ये स्टैंडर्ड प्रिकॉशंस के अंदर भी आता है स्टूडेंट्स, आपको पता ही है। उसके बाद स्टेराइल वाटर फॉर इंजेक्शंस, तो यदि आपका पाउडर फॉर्म के अंदर इंजेक्शंस हैं, आपके पास में मेडिकेशन पाउडर फॉर्म में है, तो उसको आपका डाइल्यूट करने के लिए आपको स्टेराइल वाटर की आपका रिक्वायरमेंट पड़ेगी। उसके बाद एम्पूल है यदि आपके पास में मेडिकेशन का, तो एम्पूल ब्रेकर या सीजर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। उसके बाद में जो नीडल्स हैं या इंजेक्शन है उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए शार्प कंटेनर की आपका रिक्वायरमेंट पड़ेगी। मेडिसिन्स, तो यदि आपके पास में जो भी डॉक्टर का ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग आपको मेडिसिन्स चाहिए। तो ये सब आपको इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी कोई भी मेडिकेशन जो है उसको आपका एडमिनिस्टर करने के लिए इंजेक्शंस के द्वारा, यानी कि हमें स्टेराइल सिरिंज चाहिए, ठीक है, तो आपका स्टेराइल सिरिंज होनी चाहिए हमारे पास में। ये स्टेराइल सिरिंज है कि आपका डायग्राम है स्टूडेंट्स। उसके बाद में ये अल्कोहल स्वेब आपका है जो आपका स्किन क्लीन करने के लिए। उसके बाद में आपका नीडल और आपका जो कटर होता है आपका, ठीक है, यानी एम्पुल ब्रेकर और आपका जो सीजर्स जो हैं वो आपको चाहिएगा। उसके बाद में आपको ग्लव्स चाहिए, एडहेसिव टेप्स चाहिए, आपको स्टेराइल वाटर चाहिए आपका इंजेक्शंस के लिए, ये स्टेराइल वाटर है आपका, ठीक है। उसके बाद में ये शार्प कंटेनर, यानी कि जो यूज्ड आपका नीडल्स हैं उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए शार्प कंटेनर जो है उसकी ज़रूरत है। और आपका जो भी डॉक्टर का ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग आपके पास में मेडिसिन होनी चाहिए। ये सब आपका इक्विपमेंट, कोई भी आपका इंजेक्शन आप एडमिनिस्टर करने जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ती है स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे हम इस मेथड के बारे में बात करने जा रहे हैं, parenteral medication की। ये जो आपका मेथड है intramuscular injections आपका, इसकी बात करने जा रहे हैं आज के वीडियो में। ये आपका इम्पॉर्टेंट आपका एक injection administration का आपका रूट है intramuscular. स्टूडेंट्स थोड़ा सा वीडियो आपका लंबा हो सकता है, बट ये बात आपको मैं इंश्योर करता हूँ, आप इस बात में आपका विश्वास रखिए। वीडियो आपका ख़त्म करने के बाद में आपको intramuscular injection से संबंधित कोई भी आपका डाउट नहीं होगा, न तो थ्योरी से संबंधित और न ही आपका प्रैक्टिकल। आप यदि आपका हॉस्पिटल में वर्किंग नर्स हैं तब भी आपको ये मेरा आपका वीडियो देखना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी जो प्रैक्टिस है उसके अंदर इम्प्रूवमेंट आएगा, आपका जो क्वालिटी है आपका nursing केयर डिलीवर करने का उसमें इम्प्रूवमेंट होगा स्टूडेंट्स। यदि हम intramuscular injections की यदि हम बात करते हैं तो intramuscular injections जैसा कि हम पहले ही बात कर चुके हैं कि जो parenteral medication है, parenteral medications उनको एडमिनिस्टर करने का एक आपका क्या है रूट है स्टूडेंट्स आपका intramuscular, ठीक है। और इस रूट के अंदर जो मेडिकेशन होती है उसको आपका इंजेक्शन की हेल्प से आपका डायरेक्टली किसके अंदर आपका इंट्रोड्यूस करेंगे, किस में इंजेक्ट करेंगे, जो मसल टिश्यू हैं बॉडी के उनके अंदर आपका क्या करेंगे, आपका इंजेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये तो आपका सिंपल बात होगी जो आप सब जानते हैं आपका, ठीक है। और उसके बाद में आपका इसमें सबसे पहले महत्वपूर्ण बात होती है, यदि आप IM injection administer करने जा रहे हैं, ठीक है, आईएम आपका स्टूडेंट्स आपका क्या करने जा रहे हैं इंजेक्शन, तो आपको आईएम जो साइट होती हैं उनके सिलेक्शन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो आपका पेशेंट की जो आपका intramuscular sites होती हैं उनका कैसे सिलेक्शन करना है और सिलेक्शन के लिए क्या-क्या आपका फैक्टर्स होते हैं, क्या-क्या आपका कारक होते हैं जिनको आपको ध्यान में रखना चाहिए। साइट सिलेक्शन के लिए स्टूडेंट्स यदि हम बात करें तो पेशेंट की जो एज होती है उसको आपका कंसिडर किया जाता है, ठीक है। उसके बाद में पेशेंट की जो कंडीशन है उसको आपका कंसीडर करते हैं। आपका एज के अंदर स्टूडेंट्स देखेंगे कि वो आपका चाइल्ड है या फिर आपका पेशेंट एक अडल्ट पेशेंट है या फिर आपका क्या है यानी कि ओल्डर एज आपका पेशेंट है, ठीक है। तो आपका उसकी एज को कंसीडर करेंगे क्योंकि आपका चिल्ड्रन के केस में अडल्ट और ओल्डर एडल्ट आपका ओल्डर जो आपका एज के लोग हैं उनके अंदर आपका जो साइट है वो वेरी करती है आपका IM injections की, इसलिए एज आपका साइट सिलेक्शन को आपका इन्फ्लुएंस करती है, प्रभावित करती है। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है। पेशेंट की कंडीशन भी आपका इंपॉर्टेंट फैक्टर है स्टूडेंट्स। जैसे फॉर एग्जांपल एक एक आपका पेशेंट है जो आपका यानी कि लेट नहीं सकता है आपका, ठीक है, आप उसको यानी कि ventrogluteal आपका जो रूट है उसके द्वारा आईएम injection देना चाहते हैं और पेशेंट जो है वो लेटने के अंदर आपका क्या है, समर्थ, आपका असमर्थ है, यानी कि पेशेंट जो है वो आपका लाइंग डाउन नहीं हो सकता आपका, ठीक है, लेटने के अंदर आपका पेशेंट जो है वो आपका क्या है, असमर्थ है। तो उस स्थिति के अंदर हो सकता है कि आपको स्टैंडिंग आपका जो है उस पोजीशन में आपको मेडिकेशन administration करना पड़े, तो आप ventrogluteal रूट को क्या कर दो, चेंज कर दो। तो पेशेंट की कंडीशन जो है वो भी आपका एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है स्टूडेंट्स साइट सिलेक्शन में। उसके बाद में वॉल्यूम ऑफ मेडिकेशन, कितने आपका वॉल्यूम है जिसको आप एडमिनिस्टर करना चाहते हैं, और उसके बाद में टाइप ऑफ आपका क्या है, यानी कि मेडिकेशंस, वो भी आपका क्या है, इंपॉर्टेंट है। टाइप ऑफ मेडिकेशंस, ठीक है, कैसा आपका मेडिकेशन है, कौन से टाइप का है आपका, तो आपका age, condition, volume and type of medications, ये चारों जो फैक्टर्स हैं वो आपका आईएम साइट के सिलेक्शन के अंदर आपका इंपॉर्टेंट रोल आपका क्या करते हैं, प्ले करते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। ये थ्योरी का आपका क्वेश्चन हो सकता है nursing एग्जाम्स के अंदर, यानी कि थ्योरी के अंदर आपका ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन से जो फैक्टर हैं वो आईएम साइट सिलेक्शन के अंदर आपका रोल प्ले करते हैं या फिर जिनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो पेशेंट की एज, कंडीशंस, आपका वॉल्यूम ऑफ आपका मेडिकेशन और टाइप ऑफ मेडिकेशन, ये आपका इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो साइट, साइट सिलेक्शन के अंदर आपको कंसिडर करना चाहिए। यदि आप नर्स हैं, प्रैक्टिसिंग नर्स हैं, तब भी आप यदि आईएम injection आप देने जाते हैं तो इन आपका बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए स्टूडेंट्स, ठीक है। जो नीडल की जो साइज़, ठीक है, जो आपका आईएम आपका injection administration करने के लिए एक और आपका महत्वपूर्ण बात है, और वो स्टूडेंट आपका है नीडल जो होती है, उस नीडल की आपका जो साइज़ है और उसका आपका जो चुनाव है वो भी इन फैक्टर्स के ऊपर आपका डिपेंड करता है। और स्पेशली नीडल साइज़ के लिए हम तीन बातों का विशेष करके आपका ध्यान रखते हैं। एक तो आपका पेशेंट की एज का, एक पेशेंट का बॉडी वेट का और एक पेशेंट का बीएमआई यानी कि बॉडी मास इंडेक्स का। तो नीडल का जो आपका साइज़ है कि वो आपका एक लार्ज साइज़ की आपका या फिर आपका बड़ी नीडल होगी या फिर छोटी नीडल होगी, तो नीडल की जो साइज़ है वो इन तीन फैक्टर्स के द्वारा आपका डिसाइड की जाती है कि पेशेंट की एज क्या है, पेशेंट का वेट क्या है और बीएमआई क्या है। साथ में स्टूडेंट्स जो आपका यानी कि और साथ में आपका जो अदर फैक्टर्स की बात करें नीडल साइज आपका सिलेक्शन में, तो एक आपका अमाउंट ऑफ, अमाउंट ऑफ आपका क्या है, अमाउंट ऑफ एडिपोज टिश्यू, यानी कि आपका जो एडिपोज टिश्यू उस पेशेंट की बॉडी में आपका कम है, ज़्यादा है, इस बात का यह अर्थ है पेशेंट जो है वो थिन है या फिर आपका ओबीज है यानी कि मोटापा है, वो भी आपका नीडल साइज के अंदर रोल प्ले करता है स्टूडेंट्स।
उसके बाद में मेडिकेशन की विस्कोसिटी, यानी कि जो मेडिकेशन आप देने जा रहे हैं वो आपका उसकी विस्कोसिटी क्या है आपका। विस्कोसिटी का मीनिंग यहाँ पे स्टूडेंट्स ये है कि जो मेडिकेशन आप एडमिनिस्टर करने जा रहे हैं वो आपका यानी कि वाटर की जैसी, यानी कि वाटर के जैसे आपका वो यानी कि एकदम से तरल है आपका, ठीक है, या फिर आपका कोई यानी कि गाढ़ी यानी कि विस्कस है आपका, तो विस्कस का आपका मीनिंग हो जाएगा स्टूडेंट्स गाढ़ा, जैसे कि ऑयली आपका मेडिकेशन आपका, ठीक है। तो यदि आपका विस्कस मेडिकेशन है, ऑयली मेडिकेशन है, या फिर आपका वाटर की जैसे आपका एकदम से आपका लिक्विड मेडिकेशन है, तो उसकी विस्कोसिटी क्या है वो भी बेसिकली आपका क्या करेगा, नीडल साइज एंड जो नीडल का जो गोज होता है उसको आपका डिसाइड करने के अंदर आपका क्या करता है, रोल प्ले करता है। और साथ में आप कौन सी साइट जो है आपका इंजेक्शन की उसके अंदर मेडिकेशन देने जा रहे हैं उसके ऊपर भी नीडल साइज़ का आपका जो सिलेक्शन है वो आपका डिपेंड करता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने ये बात की है कि एक तो आपका आईएम इंजेक्शन की जो साइट है उसको सिलेक्शन करने के लिए क्या-क्या फैक्टर्स आपका रोल प्ले करते हैं, तो ये चार फैक्टर हैं, पेशेंट की एज, उसकी कंडीशन, आपका वॉल्यूम ऑफ मेडिकेशन, कितना अमाउंट आपका एडमिनिस्टर करना है आपका, यानी कि उसको स्मॉल अमाउंट के अंदर आपका मेडिकेशन देनी है या फिर थोड़ा ज़्यादा आपका मेडिकेशन देना है। उसके बाद में टाइप ऑफ मेडिकेशन कैसा है, ये सब आपका साइट सिलेक्शन के अंदर आपका मदद करते हैं स्टूडेंट्स। और दूसरा फैक्टर है स्टूडेंट्स वो है नीडल की साइज़ से संबंधित। तो नीडल साइज़ की यदि हम बात करें स्टूडेंट्स, ठीक है, तो नीडल साइज़ जो है उससे संबंधित यदि हम बात करें तो नीडल साइज़ को आपका डिसाइड करने के लिए पेशेंट का एज, आपका वेट, बॉडी का आपका BMI, amount of adipose tissue, BMI के अंदर आपका इनका रोल आ जाएगा, यानी कि वो थिन आपका पेशेंट है, ठीक है, यानी कि आपका पतला है या फिर ओबीज है, मोटापा है उसके अंदर, तो वो भी आपका नीडल साइज डिसाइड करने में रोल करने करते हैं। और साथ में जो आप मेडिकेशन देने जा, जा रहे हैं उसकी विस्कोसिटी कैसी है, वो आपका एक्वस है, वाटर की तरह है आपका, या फिर वो आपका ऑयली प्रिपरेशन है, कोई इरिटेटिंग प्रिपरेशन है, विस्कस है, तो वो भी आपका नीडल की साइज़ आपका डिसाइड करने में स्टूडेंट्स रोल प्ले करता है। तो यहाँ पे दो प्रश्न आपका थ्योरी के बनते हैं कि आपका आईएम इंजेक्शन के लिए नीडल साइज़ आप कैसे सेलेक्ट करेंगे आपका, ठीक है, उसको आपका कौन-कौन से फैक्टर्स आपका इन्फ्लुएंस करते हैं, और एक आपका जो साइट सिलेक्शन है उसके ऊपर आपका प्रश्न बनता है स्टूडेंट्स कि आपका कौन से आपका फैक्टर्स हैं वो आईएम इंजेक्शन की साइट सिलेक्शन के अंदर आपका रोल प्ले करते हैं। तो ये बातों को आपको ध्यान में रखना चाहिए स्टूडेंट्स। उसके बाद में स्टूडेंट्स यदि हम देखें नेक्स्ट आपका बात यहाँ पे कि आईएम इंजेक्शंस जो होते हैं उनके आपका एक महत्वपूर्ण बात है, वो बेसिकली आपका students ventrogluteal site IM injections आपका स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा यहाँ पे बात कर लेता हूँ कि जो आईएम injections होते हैं उनके द्वारा भी आपका क्या है कॉम्प्लिकेशंस हैं आपका, ठीक है, यानी कि आपका जो इंजेक्शन है उसके देने के बाद में पेशेंट को कुछ आपका परेशानियाँ आपका शुरू हो सकती हैं। कॉम्प्लिकेशंस का हिंदी अर्थ तो स्टूडेंट्स आपका जटिलता या परेशानी है। तो क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस आपका हो सकते हैं आईएम इंजेक्शन से, ये भी आपका एक यानी कि क्लिनिकल या फिर आपके इंटरव्यू के अंदर आपका nursing इंटरव्यू के अंदर आपका प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आपका जो थ्योरी की एग्जाम्स होती हैं उनके अंदर भी स्टूडेंट्स आपका प्रश्न पूछा जाता है कि आईएम आपका जो injections होते हैं उनके क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस आपका हो सकते हैं। तो आपका कॉम्प्लिकेशंस के बारे में स्टूडेंट्स आपको पता होना चाहिए। यदि हम कॉम्प्लिकेशंस की बात करें आईएम injections के, तो कॉम्प्लिकेशंस के अंदर सबसे महत्वपूर्ण तो आपका सबसे पहला है वो है मसल एट्रोफी आपका, ठीक है, यानी कि जो मसल टिश्यू है उसकी आपका एट्रोफी हो सकती है आपका, वो आपका डिस्ट्रॉय हो सकता है आपका, ठीक है। उसके बाद में आपका जो आप बात करें तो इंजरी टू द बोन, यानी कि जो आपका injections हैं उनकी वजह से जो बोन टिश्यू होता है उसको आपका क्या हो सकती है, इंजरी हो सकती है आपका, इंजरी टू द बोन. उसके बाद में स्टूडेंट्स आपका सेलुलाइटिस हो सकता है, ठीक है, सेलुलाइटिस यानी कि इन आपका स्किन इन्फेक्शन, यदि सही से आपका ध्यान नहीं दिया तो बेसिकली आपका क्या हो सकता है, स्किन आपका इन्फेक्शन हो सकता है बैक्टीरिया के कारण, जो आपका क्या हो सकता है सेलुलाइटिस आपका, ठीक है। स्टेराइल यदि आपका प्रैक्टिस नहीं फॉलो की आपका, ठीक है, तो उस स्थिति के अंदर सेलुलाइट, सेलुलाइटिस जो है वो एक कॉम्प्लिकेशंस के रूप में आपका हो सकता है आईएम injections का। उसके बाद में स्टूडेंट्स आपका स्टेराइल अब्सेस फॉर्मेशन, ठीक है, यानी कि बेसिकली आपका कह रहे हैं स्टेराइल, ठीक है, स्टेराइल अब्सेस फॉर्मेशन। और अब्सेस आपका मीनिंग होता है स्टूडेंट्स आपको पता ही है, हिंदी में बोले तो आपका जो मवाद है उसके आपका बनने का, तो बेसिकली वहाँ पे यानी कि टिश्यू डैमेज होंगे तो आपका स्टेराइल अब्सेस जो है वो आपका बन सकती है, मवाद जो है वो आपका बन सकती है साइट के ऊपर। और उसके बाद में आपका स्टूडेंट्स जो है वो नर्व इंजरी है आपका, ठीक है, तो आपका जो आईएम injections हैं उनकी वजह से आपका पेशेंट को आपका क्या हो सकती है, नर्व इंजरी हो सकती है। और यदि नर्व इंजरी हुई स्टूडेंट्स तो पेशेंट को आपका क्या हो सकता है, पार्शियल पैरालिसिस या फिर आपका कंप्लीट पैरालिसिस भी हो सकता है। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है पार्शियल पैरालिसिस या फिर आपका क्या हो सकता है स्टूडेंट्स, जो आपका कंप्लीट पैरालिसिस जो है वो आपका हो सकता है, ठीक है, कंप्लीट आपका पैरालिसिस। तो ये बात आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है कि यदि आप आईएम इंजेक्शन से आप पेशेंट को देने जा रहे हैं तो आपको ये बातें भी आपको पता होना चाहिए कि आईएम injections के कारण पेशेंट को क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस या परेशानियां आपका हो सकती हैं।
और इन परेशानियों से पेशेंट को बचाना है स्टूडेंट्स, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, जिसके कारण ही यदि पेशेंट को आप इन परेशानियों से बचाते हैं तो आपकी जो प्रैक्टिस होती है उसकी आपका क्वालिटी है वो आपका बढ़ती है स्टूडेंट्स। तो अब मसल की जो आपका एट्रोफी हो सकती है आपका, यदि आप सेम साइट को आपका यूज़ करेंगे, प्रॉपर आप मेडिकेशंस एडमिनिस्टर नहीं करेंगे तो मसल के आपका टिश्यू डैमेज हो सकते हैं। उसके बाद में इंजरी टू द बोन्स बहुत ही महत्वपूर्ण है स्टूडेंट्स कि जो बोन टिश्यू है उसको भी आपका इंजरी हो सकता है I am injections के कारण, यदि आपका बोन को आपका मेडिकेशंस या फिर आपका निडल ने आपका यदि टच किया तो। फिर नर्व इंजरी, दो इंजरी हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे, एक आपका बोन इंजरी है और एक बेसिकली आपका नर्व इंजरी है आपका, यानी कि जो न्यूरॉन्स हैं आपका उनको आप क्या कर सकते हैं, नर्व्स को आप डैमेज कर सकते हैं। और यदि नर्व इंजरी होगी तो पेशेंट को पार्शियल या कंप्लीट पैरालिसिस जो है वो एक्सपीरियंस करना पड़ सकता है आपका, यानी कि पेशेंट का आपका जो न्यूरॉन्स हैं वो आपका क्या हो जाएंगे, नर्व्स आपका डैमेज हो जाएंगे स्टूडेंट्स। साथ में यदि आपका यानी कि आप स्टेराइल प्रैक्टिसेस फॉलो नहीं करते हैं तो आपका दो ये आपका हो सकते हैं, सेलुलाइटिस और आपका स्टेराइल एब्सेस फॉर्मेशन आपका हो सकता है। Cellulitis students bacterial skin infection को बोलते हैं, तो आपका जो कॉमन है ये, इसलिए आपको क्या करना चाहिए, स्टेराइल प्रैक्टिस जो है वो फॉलो करना चाहिए, यानी कि एक तो ग्लव्स आपको वियर करके मेडिकेशन देना चाहिए और उसके बाद में जो साइट है उसको आपका स्टेराइल जो अल्कोहल स्वैब है उससे आपको क्लीन करना चाहिए सेलुला-, सेलुलाइटिस से आपका प्रिवेंट करने के लिए। और स्टेराइल जो अब्सेस है वो भी आपका इसका एक क्या है, कॉम्प्लिकेशन है आपका, तो स्टेराइल आपका जो अब्सेस फॉर्मेशन है वो भी आपका हो सकता है I am injections की वजह से। तो ये तो स्टूडेंट्स आपका I am injections के आपका कॉम्प्लिकेशंस हैं, जटिलताएं हैं जो पेशेंट को आपका एक्सपीरियंस करनी पड़ सकती हैं। उसके बाद में स्टूडेंट्स यदि हम बात करें साइट्स ऑफ I am injections, तो आपका site, sites of I am injections जो हैं ये भी आपका एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है स्टूडेंट्स, I am injection sites. तो I am injection sites के लिए आप कौन-कौन सी आपका मसल्स के अंदर मेडिकेशन आप एडमिनिस्टर कर सकते हैं, क्या-क्या साइट्स आपको यूज़ करनी चाहिए। तो आपका यदि साइट्स की बात करें तो सबसे पहले आपका जो साइट है वो आपका स्टूडेंट्स है यानी कि ventrogluteal, यानी कि ventrogluteal साइट, ये फर्स्ट आपका साइट है। यदि हम सेकंड बात करें तो स्टूडेंट्स आपका I am injections जो है उनको आपका किसका यूज़ करके, यानी कि वास्टस लेटरलिस, ठीक है, वास्टस लेटरलिस जो आपका मसल है उसका यूज करके आप क्या कर सकते हैं, वास्टस लेटरलिस, ठीक है, मेडिकेशंस आप एडमिनिस्टर कर सकते हैं। वास्टस लेटरलिस I am route का आप यूज़ कर सकते हैं। और तीसरा जो आपका रूट है वो स्टूडेंट्स आपका क्या है, वो आपका डेल्टोइड रूट है, यानी कि डेल्टोइड जो मसल होती है उसके अंदर आप मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हैं। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक बात आपका महत्वपूर्ण है जो आपको समझना चाहिए, यानी कि आपका जो डोर्सो ग्लूटियल रूट, ठीक है, डोर्सो ग्लूटियल आपका रूट, तो जो डोर्सो ग्लूटियल आपका रूट है उसको या फिर आपका जो साइट है उसको आईएम इंजेक्शन के लिए आपका क्या नहीं करना चाहिए, यूज़ नहीं करना चाहिए। स्टूडेंट्स यहाँ पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपका एक और बात मैं यहाँ पे बताना थोड़ा सा आपको चाहूँगा कि आईएम जो आपका इंजेक्शन्स है उनकी वजह से भी आपका एक महत्वपूर्ण आपका कॉम्प्लिकेशन और भी है, और वो बेसिकली आपका क्या है, पेन है स्टूडेंट, ठीक है। आईएम इंजेक्शन आपका करने के बाद में पेशेंट को जो आपका साइट है उसके ऊपर आपका पेन जो है वो आपका एक्सपीरियंस होता है। ये इसका मोस्ट कॉमन आपका कॉम्प्लिकेशन है। पेशेंट का जो पेन है वो आपका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशंस है, और ये most common complications IM injection का होने के कारण ही आपका हो सके तो पेशेंट को आईएम रूट से आपका क्या नहीं करना चाहिए, मेडिकेशंस नहीं देना चाहिए। आईएम रूट जो है वो बाकी के जो रूट्स हैं उनके द्वारा यदि मेडिकेशंस नहीं दिया जा सकता तभी जाकर के प्रीफर करते हैं। तो यदि यहाँ पे आपको क्लिनिकल्स के अंदर आपका ये प्रश्न पूछा जाए, इंटरव्यू में आपको ये प्रश्न पूछा जाए कि एक जो पेशेंट है उसको आपका यानी कि कौन से रूट के द्वारा या फिर आपका कौन से रूट के द्वारा सबसे बाद में या आखिर के अंदर आपका मेडिकेशन देना चाहिए, तो वो आपको क्या होना चाहिए स्टूडेंट्स, इंट्रामस्कुलर्स। और इसका कारण ही है intramuscular जो इंजेक्शन्स होते हैं उनके द्वारा आपका पेन होता है, जो आपका एक कॉमन कॉम्प्लिकेशन है, नोटेड आपका एडवर्स इफेक्ट है आईएम इंजेक्शन्स का। इसलिए हो सके तो पेशेंट को आईएम इंजेक्शन देने से आपका बचना चाहिए। अदर जो रूट्स हैं, सबक्यूटेनियस है, डर्मल है या फिर आपका आईवी रूट्स हैं, उनका आपका यूज़ करके पेशेंट को मेडिकेशंस करना चाहिए। यदि आपका उनके द्वारा संभव नहीं है तभी जा कर के आपका आईएम इंजेक्शंस के द्वारा मेडिकेशन देना चाहिए। और यदि साइट्स की बात करें तो ये तीन आपका मोस्ट कॉमन साइट्स हैं। एक आपका यानी कि वेंट्रोग्लूटियल साइट है आपका स्टूडेंट्स, तो वेंट्रोग्लूटियल आपका साइट से आप मेडिकेशन दे सकते हैं आईएम इंजेक्शन। तो वास्टस लेटरलिस जो है उसका आपका यूज़ करके और डेल्टॉइड जो आपका मसल है उसका यूज़ करके आप आईएम इंजेक्शंस दे सकते हैं। ये तीन आपका जो रूट हैं आईएम इंजेक्शंस देने के लिए मोस्ट प्रेफर्ड। डोर्सोग्लूटियल साइट को आपका अवॉइड करना चाहिए, इसके अंदर आपका दो रिस्क है स्टूडेंट्स, और या फिर आपका एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिस्क है आपका डोर्सोग्लूटियल साइट से इंजेक्शन देने में। और वो बेसिकली आपका क्या है, इस रूट में आपका जो साइट, आपका साइटिक जो नर्व होती है वो आपका प्रेजेंट होती है, और साइटिक नर्व जो है आपका उसकी क्या हो सकती है, साइटिक नर्व की इंजरी हो सकती है स्टूडेंट्स। आपका इस रूट को आप यदि क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं और साइटिक नर्व की आपका इंजरी हुई तो पेशेंट को पार्शियल या कंप्लीट पैरालिसिस जो है वो आपका एक्सपीरियंस करना पड़ सकता है। तो आपका ये वाली जो रिस्क है साइटिक नर्व आपका इंजरी की या साइटिक नर्व के डैमेज की, इसके लिए आपका कौन सा रूट आपको सिलेक्ट नहीं करना चाहिए। डोर्सोग्लूटियल जो साइट है आपका आईएम इंजेक्शन की, वो आपको सिलेक्ट नहीं करनी चाहिए। इसकी जगह पे आपका वेंट्रोग्लूटियल मोस्ट प्रीफर्ड है स्टूडेंट्स, वेंट्रोग्लूटियल। उसके बाद में वास्टस लेटरलिस आप यूज़ कर सकते हैं या डेल्टोइड आपका यूज़ कर सकते हैं।
स्टूडेंट्स, थोड़ा जो वीडियो है वो आपका बड़ा हो रहा है, इसलिए आपका वेंट्रोग्लूटियल साइट के अंदर आपका इंजेक्शन जो है उसको एडमिनिस्टर करने के लिए आपका जो नेक्स्ट जो आपका पार्ट है, यानी कि जो procedure और साथ में आपका जो वास्टस लेटरलिस आपका मसल है उसमें इंजेक्शन और डेल्टोइड आपका जो मसल है उसके अंदर इंजेक्शन, ये जो आपका तीनों इंजेक्शन्स के आपका जो साइट हैं और इनके बाद अंदर आपका मेडिकेशन एडमिनिस्ट्रेशन, उसको आपका नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं procedure जो है वो डिस्कस करूंगा। साथ में क्या-क्या सावधानियां आपका बरतनी चाहिए, उसके बाद में कैसे आपका केयर करना चाहिए, ये भी आपका डिस्कस करूंगा और आपका उसके अंदर ये जो आपका procedure है उससे रिलेटेड आपका पार्ट डिस्कस करूंगा। उस आपका वीडियो के अंदर या आगे का जो पार्ट है वो हम डिस्कस करेंगे। इसलिए स्टूडेंट्स इसका जो पार्ट टू जो वीडियो है वो भी आप ज़रूर से देखें ताकि आपको जो आईएम इंजेक्शंस हैं उनके सभी डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएं। थोड़ा बड़ा होने के कारण मैं इस वीडियो को आपका दो टॉप इस आपका टॉपिक को आपका दो वीडियो के अंदर आपका कवर कर रहा हूँ। ये पार्ट वन है और इसका पार्ट आपका जो टू है वो भी आपका मैं इसका रिकॉर्ड कर रहा हूँ। स्टूडेंट्स मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो स्टूडेंट्स सब्सक्राइब करें, आपका रिकमेंड करें। इसी प्रकार से और जो आपका वीडियोज़ हैं वो आपका डिफरेंट आपका जो टॉपिक्स हैं उनके ऊपर आप देखते रहिएगा। मेरा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें, क्योंकि स्टूडेंट्स आप यदि सब्सक्राइब करेंगे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा आपका देखेंगे तो आपका जो यूट्यूब है वो मेरे जो आपका वीडियोस हैं उनको आपका रैंकिंग के अंदर लाएगा। आपसे मेरे को यही मदद की ज़रूरत है। धन्यवाद।